पाठ आठ, धूपबत्ती, बुझी, जली। पाठ परिचय। विनम्र होना सबसे बड़ी खूबसूरती है। विनम्रता अर्थात अपनी कामयाबी, योग्यता तथा धन दौलत का घमंड न करके विवेकपूर्ण व्यवहार करना। विनम्र व्यक्ति सबके दिलों को जीत लेता है। संसार में हर व्यक्ति यदि विनम्र हो तो यह संसार बहुत सुंदर होगा। विनम्र व्यक्ति अपनी विनम्रता से कठोर और दुष्ट स्वभाव वाले व्यक्तियों को भी अपने वश में कर लेता है। चर्चा करें, आंधी आती है तो पेड़ गिर जाते हैं, किंतु लताओं पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। आखिर क्यों? जीवन मूल्य, संवेदनशीलता, परोपकारिता, विनम्रता का महत्व बताना, मीठे वचनों द्वारा सबका दिल जीतना तथा धैर्य एवं साहस से बाधाओं पर विजय पाना।
अपनी कोठरी में आते ही देखा कि कल सुबह जो धूप बत्ती जलाई थी, वो पूरी तरह जली नहीं थी। कुछ जलकर बुझ गई थी और अब भी वो ज्यों की त्यों खड़ी थी। मुझे वो सिर जली ऐसी लगी जैसे कोई मनुष्य हो। थोड़े बहुत ज्ञान से जिसका बौद्धिक जागरण तो हो गया हो, पर मानसिक विकास ना हुआ हो, और वो उस बौद्धिक जागरण को अपना संपूर्ण विकास मानकर अहंकार में उफनता फिरता हो। मेरा मन दया से भर गया और मैंने उस धूपबत्ती को बिना उठाए ही फिर से जलाने का निश्चय कर लिया। मैंने झट दिया सलाई जलाई और उसे धूपबत्ती के सिर से लगाया। दिया सलाई जलकर बुझ गई पर धूप बत्ती ना जली। मैंने दिया सलाई की दूसरी तीली जलाई और उसे उसके दाहिनी ओर लगाया, पर धूप बत्ती ना जली। मैंने तीसरी दिया सलाई जलाई और उसे उसके बाईं ओर लगाया, पर वो भी जलकर बुझ गई। धूप बत्ती अब भी बिना जली पहले जैसे ही सिर जली खड़ी थी और मेरे लिए अब कोई मार्ग न था कि उसे खड़ी रहते जला दूँ। मैंने उसे उसके स्थान से उखाड़ दिया और उसे झुकाकर चौथी दिया सलाई जलाई। अरे साहब, वो दिया सलाई से छूते ही जल उठी। दिया सलाई में अब भी इतना दम था कि तैयार हों तो वो चार पाँच धूप बत्तियाँ और जला दे। जलती धूप बत्ती ने अपनी सुगंध से कोठरी को भर दिया। ये काम समाप्त हुआ तो बुद्धि ने अपनी कलाबाजी दिखाई। तीन दिया सलाइयाँ पूरी जलकर बुझ गईं, पर धूप बत्ती ना जली और एक दिया सलाई के स्पर्श मात्र से वो भभक उठी। ये क्या बात है? मन ने कहा, कोई बात तो है, पर प्रश्न तो ये है कि क्या बात है? जब तक तीन दिया सलाइयाँ जलकर बुझी, धूप बत्ती खड़ी थी और जब चौथी दिया सलाई जली तो वो उसके छूते ही जल उठी, तो वो झुकी हुई थी। लगता है इस अनुभव में मेरे प्रश्न का उत्तर आ गया है। धूप बत्ती खड़ी हो या तिरछी, उसमें जलने की शक्ति बराबर ही है, पर खड़ी हुई धूप बत्ती दिया सलाई की ज्वाला को ग्रहण करने में असमर्थ रहती है और तिरछी धूप बत्ती उसे सुगमता से ग्रहण कर लेती है, क्योंकि झुकी हुई धूप बत्ती को दिया सलाई अपनी लौ के पूरे घेरे में ले पाती है और सीधी खड़ी को नहीं।
तो ये निकल आ रही है बात में से बात कि किसी से कुछ लेना हो तो झुकना आवश्यक है। साफ साफ यूँ कि पाने के लिए नम्र होना आवश्यक है।
लोकोक्ति है, बेटा बनकर सबने खाया, बाप बनकर किसी ने नहीं।
ये बेटा बनना नम्रता ही तो है। याद आ रहा है संस्कृत का एक श्लोक, जिसमें विनय को सुख की कुंजी बताया गया है। भाव है, विद्या से विनय विनय से पात्रता पात्रता से धन धन से धर्म और धर्म से सुख की प्राप्ति होती है। इस तरह पात्रता का मूल है विनय नम्रता। एक बार काशी जाकर पूज्य मदन मोहन मालवीय जी के दर्शन करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। बातों ही बातों में उन्होंने कहा था,
देश के हर द्वार पर एक दाता खड़ा है अपनी खुली थैली लिए, पर कमी उन हाथों की है जिनमें वह अपनी भेंट दे सके।
इस तरह देने वाले से बढ़कर लेने वाले की पात्रता है। और बंबई, जो अब मुंबई है, उसकी मेल के उस थर्ड Class कंपार्टमेंट में उस दिन पूज्य मालवीय जी के संदेश का परीक्षण कितना सफल रहा था। मेल का हर डिब्बा करीब करीब एयर टाइट था। बस खाली था एक डिब्बा, पर उसमें चढ़ना शेर की दाढ़ से गोश्त निकालना था। स्टेशन के आते ही उसके बंद दरवाजे से एक रोबीले पेशावरी पठान का चेहरा बाहर निकल आया। डिब्बे के बाहर हम सात मुसाफिर थे। खान और फौजी उस युग के शेर सांप थे। उन्हें लांघना कठिन क्या असंभव ही था। खान ने मुसाफिरों को देखा और पूरे रौब से कहा, दरवाजा नहीं खुलेगी। हम सबने समझ लिया कि ठीक ही है कि दरवाजा नहीं खुलेगा तो हम सात मुसाफिरों में से पाँच तो उसी क्षण दूसरे डिब्बे की ओर भाग निकले। छठे ने सामने से आते चेकर से शिकायत की, जनाब, ये हजरत पूरा डिब्बा घेरे बैठे हैं और हमें चढ़ने नहीं देते। चेकर महोदय ने अपनी नई यूनिफॉर्म के रौब में जरा डांटने के स्वर में खान से कहा, आप दूसरे मुसाफिरों को चढ़ने से नहीं रोक सकते, खोलिए दरवाजा। खान ने सचमुच दरवाजा खोल दिया और चेकर की ओर मुस्कुराते हुए कहा, ओ, तुम बैठाएगा तुम बैठाएगा इसको, बिठाओ। जब गाड़ी चलेगा और हम इसको बाहर फेंकेगा तो तुम झंडी हिलाना। चेकर तो खिसका ही, वो मुसाफिर महाशय भी नौ दो ग्यारह हो गए। मैं अब भी अपनी जगह खड़ा था, अपनी अटैची हाथ में लटकाए। खान ने मुझे देखा, मैंने खान को, उसने क्या सोचा मैं नहीं जानता, पर मैंने सोचा मालवीय जी महाराज का वचन है कि हर द्वार पर एक दाता खड़ा है, तो क्या ये खान भी दाता है? तभी खान ने मुझसे कहा, तुम नहीं गया? मैंने संक्षेप में कहा, नहीं खान साहब। क्यों, गाड़ी में नहीं चढ़ेगा? चढ़ूँगा अगर आप प्यार से चढ़ाएँगे। क्यों, दूसरे डिब्बे में नहीं चढ़ेगा?
खान साहब, आप एक बहादुर पठान हैं और बहादुर आदमी का दिल बहुत बड़ा होता है। उसमें ही जगह ना मिले तो फिर कहाँ जगह मिलेगी? तुम डरता नहीं, हम तुम्हें नीचे फेंक देगा? नहीं खान साहब, बहादुर आदमी के पंजे सख्त होते हैं, दिल मुलायम होता है, आप मुझे नीचे नहीं फेंक सकते। खान ने कुछ सोचा कि तभी गार्ड की सीटी बजी और हरी झंडी हिली। खान ने दरवाज़ा खोला और मुझे बुलाया। मैं झपट कर दरवाजे पर पहुँचा कि खान ने सहारा देकर मुझे भीतर ले लिया। अट्ठारह आदमियों के बैठने लायक उस छोटे से डिब्बे में खान था, उसकी बीवी थी और दो बच्चे थे। सबके बिस्तर बिछे थे। मैंने खान की बीवी को सलाम किया और खान को धन्यवाद देकर दूसरी तरफ़ बैठ गया। कुछ देर बाद धीरे से खान मेरे पास आया और उसने मुझे दो बहुत बढ़िया सेब दिए। मैंने सोचा, मालवीय जी का कथन सत्य है कि देश के हर द्वार पर एक दाता खड़ा है, पर कमी उन हाथों की है जिनमें वो अपनी भेंट दे सके। मैंने भी अब अपने दाता की कसकर परीक्षा लेने का विचार किया। दूसरे स्टेशन पर गाड़ी आकर रुकी। प्लेटफॉर्म मेरी तरफ़ था। तीन मुसाफिर बाहर थे, दो जवान, एक बूढ़ा। बिना खान की तरफ़ देखे मैंने ज़ोर से कहा, बूढ़े बाबा, ये खान साहब का डिब्बा है। उन्होंने मेहरबानी करके मुझे बैठने की जगह दे दी है। वो जगह मैं तुम्हें दे दूँगा और खुद खड़ा रहूँगा। तुम भीतर आ जाओ। उन दोनों जवानों से मैंने किसी और डिब्बे में चले जाने को कहा। बूढ़े को भीतर ले अपनी जगह बैठा दिया और दीवार से लगकर खड़ा खड़ा अपनी पुस्तक पढ़ने लगा। कोई बीस मिनट बाद खान ने पूछा, तुम क्यों खड़ा है मेरे भाई? मैंने सरलता से कहा, खान साहब, आपने मेहरबानी करके जो जगह मुझे दी थी, वो मैंने बूढ़े बाबा को दे दी, लेकिन मुझे कोई दिक्कत नहीं है, आप आराम से लेटिए। खान ने कहा, नहीं, तुम भी बैठो। खान को धन्यवाद देकर मैं बैठ गया। दूसरे स्टेशन पर गाड़ी रुकी तो मैंने एक स्त्री और उसके बालक को अपनी जगह बैठा दिया और खड़ा हो गया। कुछ देर बाद खान की बीवी ने खान के कान में कुछ कहा और खान ने मुझे फिर बैठा दिया। अब दोपहर हो गई थी। सोने के लिए करवट लेते लेते खान ने कहा, तुम चाहो तो किसी को बैठाएगा, पर तुम ज़रूर बैठेगा, हम सोता है। और खान जब सोकर उठा तो हम बारह थे। खान देखकर हंसा और बोला, सरकार तुमको लोकल बॉम्बे मेल में रखे तो बहुत मुसाफिरों को आराम होगा। मैंने कहा, पर खान साहब, आपको भी मेरे साथ रहना पड़ेगा, नहीं तो मुझे खाली डिब्बा कहाँ मिलेगा? सभी ज़ोर से हंस पड़े। शाम को सात बजे मैं अपने स्टेशन पर उतरा तो खान ने मुझसे हाथ मिलाया और उसकी बीवी ने मुझे सलाम किया।
लेखक कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर।